आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हेनरी फेयोल के द्वारा प्रतिपादित प्रबंध के 14 सिद्धांतों की। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रांस के प्रसिद्ध उद्योगपति हेनरी फेयोल प्रबंध के क्षेत्र में क्रियात्मक दृष्टिकोण के प्रतिपादक थे। उनकी मान्यता थी कि औद्योगिक संस्थाओं के प्रबंधकों को प्रबंध के कुछ आधारभूत सिद्धांतों का ज्ञान होना आवश्यक है। हेनरी फेयोल का ऐसा मानना था कि जो भी औद्योगिक संस्था है या जो भी औद्योगिक इकाई है, उसमें प्रबंधकों को प्रबंध के कुछ सिद्धांतों का ज्ञान होना आवश्यक है। उन्होंने अनुभव किया कि बिना सिद्धांतों के प्रबंध का अध्ययन संभव नहीं है। उन्होंने अनुभव किया था कि यदि किसी को ज्ञान नहीं है प्रबंध के सिद्धांतों का, तो प्रबंध जो है, प्रबंध का अध्ययन है, वो संभव नहीं है। फेयोल ने अपनी पुस्तक सामान्य एवं औद्योगिक प्रबंध में, ये उनकी पुस्तक का नाम है सामान्य एवं औद्योगिक प्रबंध, इसमें प्रबंध के 14 सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था, जो निम्नानुसार हैं। जानते हैं वो सिद्धांत कौन-कौन से हैं। नंबर 1, कार्य विभाजन का सिद्धांत। नंबर 2, अधिकार तथा उत्तरदायित्व का सिद्धांत। नंबर 3, अनुशासन का सिद्धांत। नंबर 4, आदेश की एकात्मकता का सिद्धांत। 5, निर्देश की एकात्मकता का सिद्धांत। 6, व्यक्तिगत हितों की अपेक्षा सामान्य हितों की अधीनता का सिद्धांत। नंबर 7, कर्मचारियों के पारिश्रमिक का सिद्धांत। नंबर 8, केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण का सिद्धांत। नंबर 9, सोपान श्रृंखला का सिद्धांत। नंबर 10, व्यवस्था अथवा क्रमबद्धता का सिद्धांत। 11, समता का सिद्धांत। 12, कर्मचारियों के कार्यकाल में स्थायित्व। नंबर 13, पहल क्षमता का सिद्धांत। एंड नंबर 14, सहयोग की भावना का सिद्धांत। अब ये तो थे फेयोल द्वारा प्रतिपादित 14 सिद्धांत प्रबंध के। अब इनके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले सिद्धांत की, जो कि है कार्य विभाजन का सिद्धांत, डिवीजन ऑफ वर्क। सफलता प्राप्त करने के लिए कार्य विभाजन की आवश्यकता होती है। इससे श्रमिकों की कार्यक्षमता में वृद्धि होती है तथा उद्योगों को विशिष्टीकरण के लाभ प्राप्त होते हैं। जो सफलता है, सफलता हर फील्ड में है। जो भी व्यक्ति जो कोई काम करता है वो यही चाहता है कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ मुझे उसमें सफलता मिले। तो यहाँ पर भी यही है कि सफलता प्राप्त करने के लिए कार्य विभाजन की आवश्यकता होती है। कार्य विभाजन मतलब कार्य को बांटना।
जैसे कि मैंने आपको भी बताया डिवीज़न ऑफ वर्क, कार्य का विभाजन करना, इससे श्रमिकों की कार्यक्षमता में वृद्धि होती है तथा उद्योगों को विशिष्टीकरण के लाभ प्राप्त होते हैं। इसके माध्यम से समान प्रयत्नों द्वारा अधिक एवं श्रेष्ठ कार्य होता है। किसके द्वारा? कार्य विभाजन के सिद्धांत के द्वारा श्रेष्ठ कार्य होता है। और इस सिद्धांत के अनुसार जो व्यक्ति जिस कार्य के लिए योग्य है उसे वही कार्य सौंपा जाना चाहिए। जो कार्य विभाजन का सिद्धांत है, इस सिद्धांत में ये कहा गया है कि जो व्यक्ति जिस कार्य को कर सकता है या जो व्यक्ति जिस कार्य में कुशल है, उस कुशल कार्य में उस व्यक्ति को कार्य का सौंपा जाना। संक्षिप्त में इसको बोलूं तो व्यक्ति की कार्यकुशलता के आधार पर उस व्यक्ति को वो कार्य सौंपा जाना जो व्यक्ति जिस कार्य के योग्य है। योग्य कार्य को योग्य व्यक्ति को सौंपा जाना कार्य विभाजन का सिद्धांत है। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर टू की, अधिकार तथा उत्तरदायित्व का सिद्धांत। अधिकार तथा उत्तरदायित्व का सिद्धांत यानी अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। फेयोल के अनुसार प्रबंध में इन दोनों का घनिष्ठ संबंध है। जो हेनरी फेयोल हैं उनके अनुसार Management में अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसका घनिष्ठ संबंध है। ये एक दूसरे के काम आते हैं। जो अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है यानी अधिकार और उत्तरदायित्व है, ये दोनों एक दूसरे के काम आते हैं। बिना अधिकार के उत्तरदायित्व एवं बिना उत्तरदायित्व के अधिकार व्यर्थ है। इसीलिए फेयोल ने इन दोनों में समानता लाने पर जोर दिया है, क्योंकि ये एक ही कार्य के दो पहलू हैं जिनका उपयोग प्रत्येक व्यावसायिक क्रिया में किया जाता है। जो अधिकार और उत्तरदायित्व है ये प्रत्येक व्यावसायिक क्रिया में शामिल किया जाता है। किसी भी व्यक्ति को कार्य करने के उत्तरदायित्व सौंपने के साथ-साथ उसे अधिकार भी दिए जाते हैं। यदि किसी व्यक्ति को कोई कार्य सौंपा जाता है, ठीक है, तो उस व्यक्ति को कार्य को सौंपने के साथ-साथ उसे उसके लिए अधिकार भी दिए जाएंगे। ये दोनों साथ-साथ चलने चाहिए। कौन दोनों? अधिकार और उत्तरदायित्व। अगर हम किसी व्यक्ति को कोई कार्य सौंप रहे हैं और वो कार्य करना उसकी जिम्मेदारी है, तो साथ ही साथ उसके कुछ अधिकार भी उसको सौंपे जाते हैं। करते हैं सिद्धांत नंबर थ्री की, अनुशासन का सिद्धांत यानी मेथड ऑफ डिसिप्लिन। इसके अंतर्गत उन सभी समझौतों के हेतु आदर को सम्मिलित किया जाता है जिसे आज्ञाकारिता, व्यवहारिकता, शक्ति एवं आदर आदि की प्राप्ति हेतु निर्देश दिए जाते हैं। जो ये सिद्धांत है इसके अंतर्गत उन सभी समझौतों हेतु आदर को सम्मिलित किया जाता है जिसमें आज्ञाकारिता, व्यवहारिकता, शक्ति एवं आदर आदि की प्राप्ति हेतु निर्देश दिए जाते हैं।
हेनरी फेयोल के अनुसार किसी भी संस्थान में अनुशासन उसके प्रबंध के व्यक्तित्व पर निर्भर करता है। एक अच्छे अनुशासन हेतु एक सफल नेतृत्व की आवश्यकता होती है। एक सिद्धांत में जो एक अनुशासन है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अच्छे नेतृत्व, स्पष्ट एवं सुंदर समझौतों तथा अच्छे दंड विधान के द्वारा अनुशासन को कायम किया जा सकता है। अच्छा नेतृत्व मतलब लीडरशिप के थ्रू स्पष्ट और सुंदर समझौतों के साथ साथ अच्छे दंड के विधान में भी। अगर कोई व्यक्ति एक संस्था में कुछ ऐसा काम करता है जिसके लिए उसको दंड देना आवश्यक है ताकि अनुशासन बना रहे, तो वो दंड भी देना पड़ेगा। अनुशासन बनाए रखने के लिए तीन बातें हमें ध्यान रखनी होंगी। प्रत्येक स्तर पर अच्छे अधिकारी होने चाहिए, हर एक स्टेज पे, हर एक लेवल पर एक अच्छा अधिकारी होना चाहिए। अच्छा अधिकारी मतलब सारे ही अच्छे अधिकारी होते हैं, लेकिन एक अच्छा अधिकारी वो जो अनुशासन को कायम कर सके। नेक्स्ट, पारस्परिक समझ होनी चाहिए। और लास्ट वन is अनुशासन का पालन न करने पर दंड की व्यवस्था होनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति कुछ ऐसा कार्य करता है जिसके लिए दंड उसको मिलना चाहिए, दंड विधान होना चाहिए, तो अनुशासन का पालन न करने वाले व्यक्ति को दंड भी देना पड़ता है और दंड की व्यवस्था भी की जा सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं सिद्धांत नंबर फोर की, आदेश की एकात्मकता का सिद्धांत, यूनिटी ऑफ कमांड। आदेश में एकता होनी चाहिए। जो एक कर्मचारी को आदेश मिलने हैं उन आदेशों में क्या होनी चाहिए, एकता होनी चाहिए। इसके लिए आवश्यक है कि संबंधित कर्मचारी को किसी विशेष कार्य को करने के लिए एक ही व्यक्ति से आदेश मिले। अब आदेश की एकात्मकता कब होगी? जब जो कर्मचारी को आदेश मिलने हैं वो किसी एक ही अधिकारी से मिले उसको, और अगर एक ही अधिकारी से मिलेंगे तो फिर आदेश में भी क्या होगी, एकात्मकता देखने को मिलेगी। यदि दो व्यक्तियों से भिन्न भिन्न आदेश मिलेंगे तो संबंधित कर्मचारी न केवल भ्रमित होगा अपितु अपने उत्तरदायित्व का निर्वाह भी वो ठीक प्रकार से नहीं कर पाएगा। अतः प्रबंध को सदैव आदेश की एकता पर ध्यान देना चाहिए। यदि एक संस्था में कोई कर्मचारी है और उसको दो भिन्न भिन्न अधिकारियों से अधिकार प्राप्त होंगे, आदेश मिलेंगे, तो संबंधित कर्मचारी न केवल भ्रमित होगा बल्कि जो उसकी जिम्मेदारी है वो अपनी जिम्मेदारी को भी बखूबी नहीं निभा पाएगा। इसीलिए प्रबंध को सदैव आदेश की एकता पर ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं सिद्धांत नंबर फाइव की, निर्देश की एकात्मकता का सिद्धांत, unity of direction. Henry Fayol के अनुसार क्रियाओं के प्रत्येक समूह के लिए जिसका समान उद्देश्य हो, एक ही प्रधान तथा एक ही योजना होनी चाहिए। जो निर्देश की एकात्मकता का सिद्धांत है, इसमें फेयोल ने कहा है कि जो समूह है, समूह के लिए समान उद्देश्य हो, एक ही प्रधान हो और एक ही योजना होनी चाहिए। यानी जो उसका ऑब्जेक्टिव हो वो एक ही हो, एक ही योजना हो और एक ही प्रधान हो। इस प्रकार इसका संबंध व्यक्ति से न होकर समूह से होता है। जो ये योजना है, ये जो सिद्धांत है, इसका संबंध किसी एक व्यक्ति से नहीं होता बल्कि पूरे समूह से होता है। कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए यह परम आवश्यक है कि व्यक्तियों के एक समूह को एक ही व्यक्ति से तथा एक ही प्रकार के निर्देश प्राप्त होने चाहिए। जो भी उनका कार्य है उसको सही तरीके से चलाने के लिए, उसको अच्छे से करने के लिए व्यक्तियों के समूह को एक ही व्यक्ति से तथा एक ही प्रकार के निर्देश प्राप्त होने चाहिए। अगर उनको अलग-अलग व्यक्तियों से अलग-अलग निर्देश मिलेंगे तो जो उनका उत्तरदायित्व है वो ठीक प्रकार से वो पूरा नहीं हो पाएगा। बात करते हैं सिद्धांत नंबर सिक्स की, व्यक्तिगत हितों की अपेक्षा सामान्य हितों की अधीनता का सिद्धांत, Subordination of individual interest to general interest. इस सिद्धांत के अनुसार व्यक्तिगत हितों की अपेक्षा सामान्य हितों को प्राथमिकता मिलनी चाहिए। ये जो सिद्धांत है, इस सिद्धांत में कहा गया है कि व्यक्तिगत हितों की अपेक्षा, व्यक्तिगत हित कौन से हमारे जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट हैं उनकी तुलना में अगर हम जनरल इंटरेस्ट को प्राथमिकता देंगे, प्रेफरेंस देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अतः जब दोनों में विभिन्नता हो तो प्रबंध को इन दोनों में समझौता कराने का प्रयत्न करना चाहिए। अगर इन दोनों में डिफरेंस देखने को मिले, विभिन्नता देखने को मिले तो समझौता कराने का प्रयत्न करना चाहिए। किसको? प्रबंध को। सामूहिक हितों की रक्षा के लिए व्यक्तिगत हितों का समर्पण कर देना चाहिए। सामूहिक हितों की रक्षा के लिए व्यक्तिगत हितों का समर्पण कर देना चाहिए। सामूहिक हित मतलब जो भी हमारा कलेक्टिव इंटरेस्ट है उसकी रक्षा के लिए हमें इंडिविजुअल जो हमारे इंटरेस्ट हैं उनका समर्पण कर देना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर सेवन की, कर्मचारियों के पारिश्रमिक का सिद्धांत, रेम्यूनरेशन ऑफ पर्सोनल। की गई कार्य के लिए कर्मचारी को पुरस्कार देना चाहिए। जो भी किया गया कार्य है उसके लिए हमें कर्मचारी को पुरस्कार देना चाहिए, उसको रिवॉर्ड्स मिलने चाहिए। आधुनिक व्यवसाय एवं औद्योगिक जगत में कर्मचारियों को पारिश्रमिक देने की अनेक प्रेरणात्मक पद्धतियां प्रचलित हैं। जो आज का समय है, आधुनिक व्यवसाय में जो भी व्यक्ति कार्यरत है, जो भी कर्मचारी कार्यरत है, उनको हमें पारिश्रमिक देने के लिए काफ़ी सारी पद्धतियां आज के समय में प्रचलित हैं। व्यवसाय की प्रकृति, कर्मचारियों के गुण तथा विद्यमान परिस्थितियों के अनुकूल कर्मचारियों को पारिश्रमिक देने की किसी भी एक विधि को लागू किया जा सकता है जिससे दोनों को अधिकतम संतोष प्राप्त हो। जैसा कि आपने देखा होगा, किसी भी जो भी कंपनी होती हैं उनमें क्या होता है, जब दिवाली होती है, होली होती है, फेस्टिवल्स पे उनको कुछ गिफ्ट्स वगैरह मिलते हैं, कुछ उपहार उनको दिए जाते हैं। और जब कोई कर्मचारी अच्छा काम करता है तो उसको उसके बदले में कुछ पारिश्रमिक भी दिया जाता है। तो यहाँ पर भी उसी पारिश्रमिक की बात की जा रही है कि यदि कोई कर्मचारी जो अच्छा कार्य करता है उनको उसके बदले क्या मिलना चाहिए, पारिश्रमिक मिलना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर एट की, केंद्रीकरण तथा विकेंद्रीकरण का सिद्धांत, centralisation and decentralisation. Henry Fayol ने केंद्रीकरण के सिद्धांत पर जोर देते हुए कहा है कि किसी संस्थान में अधिकारों का किस सीमा तक केंद्रीकरण तथा किस सीमा तक विकेंद्रीकरण किया जाए, यह अलग-अलग संस्थाओं की प्रकृति और उसके आकार पर निर्भर करता है। हेनरी फेयोल ने कहा है कि हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि कहाँ पर केंद्रीकरण होना है, कहाँ पर विकेंद्रीकरण किया जाए, बल्कि ये तो तब डिसाइड होता है अलग-अलग संस्थाओं की प्रकृति और उसके आकार के आधार पर ये सारी केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर नाइन की, सोपान श्रृंखला का सिद्धांत, स्केलर चेन। सभी पदाधिकारियों के मध्य सीधा संपर्क होना चाहिए। आज्ञा देने तथा लेने के मार्ग बिल्कुल स्पष्ट होने चाहिए। किसी भी अधिकारी को अपनी सत्ता श्रेणी का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। जो सोपान श्रृंखला का सिद्धांत है, सभी पदाधिकारियों के मध्य सीधा संपर्क होना चाहिए। एक तो जो उनके बीच में कन्वर्सेशन है, जो भी उनके बीच में कम्युनिकेशन है, वो कैसा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए, सीधा होना चाहिए, ताकि जो आज्ञा देने वाला है और जो आज्ञा लेने वाला है उनको बिल्कुल स्पष्ट रूप से पता चल जाए कि उनको क्या आज्ञा मिली है और किसके द्वारा आज्ञा मिली है। और जो व्यक्ति जिसको आज्ञा मिलनी है या जिसको कार्य को सौंपा जाना है उसको भी बिल्कुल स्पष्ट हो जाए। किसी भी अधिकारी को अपनी सत्ता श्रेणी का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। यहाँ पर एक ट्रायंगल शेप में आपको कुछ देखने को मिलेगा। इस साइड में आप देख सकते हो जी ए क्यू, ठीक है, ये जो ट्रायंगल है ये बना है जी ए क्यू, बीच में इसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं। अब देखो आप एफ पी के सामने है, ई ओ के सामने है, डी एन के सामने है, सी एम के सामने और बी एल के सामने है। लेकिन अगर इनको आपस में संपर्क स्थापित करना होगा तो इनको एफ से लेकर बी तक जो अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं, अगर ये लोग आपस में संपर्क स्थापित करते हैं किनके साथ, पी से लेके एल तक, तो इनको ए से होकर गुजरना पड़ेगा और ए से होकर गुजरेंगे तब इनका क्या होगा, आपस में संपर्क होगा। लेकिन अगर हम ऐसा करें कि इनको सीधा ए से होकर गुजरना ही ना पड़े। अगर हम कुछ ऐसा करें कि ये ए से होकर ना गुजरें तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ए को स्किप करके अगर हम इनको सीधा इनमें आपस में संपर्क स्थापित कर दें कि बी का संपर्क एल से हो जाए, सी का एम से, डी का एन से, ई का ओ से और एफ का पी से हो जाए, तो हमारे लिए आसान हो जाएगा, है ना। और जो संपर्क है वो भी सीधा स्थापित वो कर सकते हैं और उनको किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। हम बात करते हैं सिद्धांत नंबर टेन की, व्यवस्था अथवा क्रमबद्धता का सिद्धांत। व्यवस्था अथवा क्रमबद्धता का सिद्धांत यानी ऑर्डर इसमें मिलने वाला है। इस सिद्धांत के अंतर्गत सामग्री एवं कर्मचारियों सभी की व्यवस्था की जाती है। जो ये सिद्धांत है इसके अंतर्गत सामग्री और कर्मचारियों सभी की व्यवस्था की जाती है। हेनरी फेयोल के अनुसार वस्तु अथवा मनुष्य के लिए एक नियत स्थान होना चाहिए तथा प्रत्येक वस्तु अथवा मनुष्य अपने नियत स्थान पर होना चाहिए। जो व्यक्ति है वो व्यक्ति क्या है, वो अपने नियत स्थान पर होना चाहिए और जो वो वस्तु है वो वस्तु अपने नियत स्थान पर होनी चाहिए। हर किसी का अपना एक नियत स्थान होना चाहिए ताकि वो अपने स्थान पर रह सके। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर इलेवन की, समता का सिद्धांत। इस सिद्धांत का आशय यह है कि प्रबंधकों को अपने अधीनस्थों के साथ व्यवहार करते समय न्याय एवं उदारता का प्रदर्शन करना चाहिए। जो ये सिद्धांत है, इस सिद्धांत का मतलब है कि जो प्रबंधक हैं और जो उसके अधीनस्थ हैं उनके साथ जो व्यवहार होना है वो कैसा होना है, जस्टिस एंड काइंडलीनेस, ठीक है, ऐसा व्यवहार होना है। बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर ट्वेल्व की, कर्मचारियों के कार्यकाल में स्थायित्व का सिद्धांत, stability of tenure of personnel. प्रशासन की दृष्टि से कर्मचारियों के कार्यकाल का नित्य प्रति बदला जाना सर्वथा अहितकर होता है। जो आज कर्मचारी को किसी कार्य पर रखा है, नियुक्त किया है, उसको कहा गया है कि आपको इस कार्य पर नियुक्त किया जा रहा है, लेकिन अगर उसका कार्य कुछ समय बाद बदल दिया जाए तो ये गलत होगा, ये अहितकर होगा, यानी ये उसके हित में नहीं होगा। ऐसा करने से सफलता का सामना नहीं बल्कि असफलता का सामना करना पड़ सकता है। अगर ऐसा किया जाएगा कि रखेंगे उसको उस काम पे और वो व्यक्ति उस जो जिस काम पर उसको रखा गया है उस काम पर वो व्यक्ति कार्य नहीं कर रहा है बल्कि उसको कोई और कार्य करवाया जा रहा है, तो वो व्यक्ति नाखुश होगा, साथ ही साथ उनको असफलता का सामना भी करना पड़ेगा। इसका कारण यह है कि कर्मचारियों के मन में उद्योगों के प्रति अविश्वास की भावना घर कर जाएगी। जो कर्मचारी है उसको ऐसा लगेगा कि इन्होंने मेरे साथ विश्वास ना करके अविश्वास किया है और ये जो एक भावना है ये उसके मन में बैठ जाएगी और जो व्यक्ति मन लगाकर कार्य भी करने वाला है वो व्यक्ति मन लगाकर कार्य भी नहीं करेगा, बल्कि वो क्या करेगा, किसी और अन्य नौकरी की तलाश में लग जाएगा। परिणाम स्वरूप उद्योग की समस्त भावी योजनाएं बर्फ की तरह पानी में पिघलकर रह जाएंगी। जो उनका एक अपना योजना बनी हुई थी भविष्य को लेकर कि भविष्य में ये योजना यहाँ पर काम करेगी, ये योजना हमें यहाँ तक लेकर जाएगी, तो वो भी क्या होगा, जो भी उनका ड्रीम है वो कैसा हो जाएगा, बर्फ़ की तरह पानी में पिघल जाएगा। अतः कर्मचारियों के कार्यकाल में स्थायित्व का होना नितांत आवश्यक है। तो जो भी व्यक्ति जिस भी किसी व्यक्ति को जिस कार्य पर नियुक्त करता है उसको उसी कार्य पर रहने देना चाहिए। उसके काम में, उसके कार्यकाल में स्थायित्व का होना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। नेक्स्ट करते हैं सिद्धांत नंबर थर्टीन की, पहल क्षमता का सिद्धांत, इनिशिएटिव। पहल से आशय कर्मचारियों को किसी योजना को प्रस्तावित करने एवं उसका क्रियान्वयन करने की स्वतंत्रता से है। हेनरी फेयोल के अनुसार कर्मचारियों को पहल करने की स्वतंत्रता प्राप्त की जानी चाहिए ताकि वे नई नई योजनाएं प्रस्तुत कर सकें तथा उन्हें सफल बनाने में अपना सर्वस्व न्यौछावर कर सकें। जो कर्मचारी उन्होंने नियुक्त कर रखे हैं, उन, वो जो कर्मचारी हैं अगर उनको अपना कुछ प्रस्ताव देना है, कुछ सुझाव देना है, तो उनको उसकी स्वतंत्रता होनी चाहिए। फेयोल के अनुसार उनका ऐसा मानना है कि कर्मचारियों को पहल करने की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए ताकि वो अपनी नई नई योजनाओं को प्रस्तुत कर सके और उन्हें सफल बनाने के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर सके। नेक्स्ट बात करते हैं हम सिद्धांत नंबर 14 की, जो कि लास्ट सिद्धांत है, सहयोग की भावना का सिद्धांत। हेनरी फेयोल ने कार्य करने की भावना पर बल दिया और इस सिद्धांत के अनुसार प्रबंधक को लगातार कर्मचारियों में टीम भावना के विकास का प्रयास करते रहना चाहिए। जो एक प्रबंधक है उसको लगातार कर्मचारियों में टीम भावना का विकास करते रहना चाहिए, जो टीम स्पिरिट है उसका विकास करते रहना चाहिए। ऐसा करने से प्रबंधक को अधीनस्थों से वार्तालाप करते समय, जो भी उसके सबऑर्डिनेट्स हैं उनके साथ वार्तालाप करते समय, कम्युनिकेशन करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मैं के स्थान पर हम का प्रयोग किया जाए ताकि वो इस भावना से प्रेरित हो सकें। आज की वीडियो ये यहीं समाप्त होती है।